एक चीज़ आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। अक्सर आप लोग देखते हैं कि बकरी जब हीट पे आती है तो डिस्चार्ज करती है और क्रॉस कराने के बाद भी डिस्चार्ज करती है। तो कितने दिन बाद क्रॉस कराने के बाद डिस्चार्ज करती है और इस डिस्चार्ज को कैसे देख के हम पहचान सकते हैं कि बकरी हमारी जो है गाभन हो गई है। और कई लोगों को ये जानकारी ना होने के कारण यदि बकरी दोबारा डिस्चार्ज करती है तो कई लोग ये भी सोचते हैं कि बकरी हमारी जो है हीट पे आ गई है। तो ये सारी चीज़ आज के वीडियो में क्लियर होने वाली है। जो भी आप डिस्चार्ज से लेके परेशान रहते हैं, क्रॉस कराते हैं, इसके बाद आप देखते होंगे बीच बीच में बीच बीच में डिस्चार्ज आता रहता है और आप लोगों को ऐसा लगता है कि कहीं हमारी बकरी पलट तो नहीं गई है, हमारी बकरी कहीं दोबारा पुनः हीट पे तो नहीं आ गई है। और जैसा कि कहा जाता है, एक चीज़ और मैं कंफर्म कर देता हूँ वीडियो में, जैसा आप लोगों को कहा जाता है कि बकरी का जो साइकिल होता है, मेंसुलेशन चक्र जो होता है, वो होता है 18 से 21 दिन के बीच में। लेकिन प्रैक्टिकल प्रैक्टिकली जो मैंने देखा है, प्रैक्टिकली जो देखा हुआ है वो ऐसा है कि 18 से 21 दिन के पहले भी कई बकरियां रिपीट कर जाती हैं, दूसरे तीसरे दिन भी बकरी हीट में आ जाती है, चौथे पाँचवें दिन भी हीट में आ जाती है। ये बिल्कुल कन्फर्म हंड्रेड परसेंट है। तो ये मैं प्रैक्टिकल चीज़ें बता रहा हूँ। और जैसा कि बताया जाता है कि 18 से 21 दिन में बकरियां हीट में आती हैं, तो वो चीज़ आपका हो गया साइंटिफिक तरीका। लेकिन हर महीने की, प्रत्येक महीने की 18 तारीख, 18 से 21 दिन के बीच में बकरियां हीट में नहीं आती। एक चीज़ ये भी कंफर्म कर लीजिए, क्योंकि अपना टॉपिक ये नहीं है, टॉपिक है डिस्चार्ज को लेके। तो बहुत सारे भाई हैं जो डिस्चार्ज को लेकर परेशान होते हैं। तो देखो आप लोगों को बता देता हूँ, जब बकरी हीट पे आती है, आपने देखा होगा बकरी जब हीट पे आती है उस समय पूंछ डुलाती है। सबसे अच्छी निशानी बकरी को हीट में पहचानने की निशानी भी है, पूंछ डुलाएगी, पूंछ डुलाने के साथ पतला डिस्चार्ज करती है। आप उसकी पूंछ उठा के देखेंगे, हल्का सा पतला डिस्चार्ज करेगी, थोड़ी सी सूजन दिखाई देगी, रेड कलर दिखाई देगा, हल्का हल्का सा उसके पेशाब की जगह पे रेडनेस आ जाती है। ये चीज़ आप देख लीजिएगा। तो डिस्चार्ज आपने देखा, डिस्चार्ज का चूंकि टॉपिक जो है डिस्चार्ज का है, तो आपने डिस्चार्ज देखा, डिस्चार्ज आपका पतला दिखेगा। अब आपने क्रॉस करा दिया, क्रॉस कराने के बाद पुनः बकरी कब डिस्चार्ज करती है ये भी आप लोग समझ लीजिए। यदि डिस्चार्ज नहीं समझते हैं तो जान लीजिए कि जब आपने आज मान लीजिए क्रॉस कराया तो उसके दूसरे या तीसरे चौथे पाँच दिन के अंदर आप देखेंगे आपकी बकरी पुनः डिस्चार्ज करेगी। आप उसको ध्यान से देखना, जो लोग बकरी क्रॉस कराते हो पाँच दिन के भीतर आप देखेंगे दोबारा डिस्चार्ज करेगी। अब इस डिस्चार्ज को लेकर बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि उनकी बकरी डिस्चार्ज कर रही है, कहीं दोबारा हीट पे तो नहीं आई हुई है। दोबारा हीट पे नहीं आई हुई होती है।
आप उस डिस्चार्ज को देखेंगे, यदि डिस्चार्ज आपका गाढ़ा है, जिस दिन बकरी हीट में आई थी उस दिन पतला डिस्चार्ज था, और जिस दिन आ, आ, क्रॉस कराने के दो तीन दिन बाद जो डिस्चार्ज आया वो गाढ़ा है। यदि गाढ़ा काफ़ी म्यूकस जैसा गाढ़ा डिस्चार्ज आ रहा है तो आप समझ जाइए 90 परसेंट तक ये कंफर्म होता है। और डिस्चार्ज देख के बहुत लोग जो इस काम में हैं वो समझ जाते हैं कि आपकी बकरी जो है वो रह जाएगी, प्रेग्नेंट हो जाएगी उस डिस्चार्ज को देख के। तो बकरियां क्रॉस कराने के कितने दिन बाद पुनः डिस्चार्ज करती हैं? पाँच दिन के अंदर ही, दूसरे या तीसरे दिन हंड्रेड परसेंट जो है डिस्चार्ज आता है। इसके अलावा कई बकरियां ऐसी होती हैं जो प्रेग्नेंट होने के बाद भी बीच बीच में डिस्चार्ज करती रहती हैं, तो ये कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं। यदि ज़्यादा डिस्चार्ज आता है तो ये समस्या हो सकती है, बाकी थोड़ा बहुत बीच बीच में डिस्चार्ज करती है तो कोई भी समस्या नहीं है। तो डिस्चार्ज को लेके आप लोग जो है ये का, परेशान जो होते हैं कि हीट में कहीं नहीं आई है, तो हीट के देखो लक्षण यदि शो करती है, हीट के लक्षण सबसे मेन जो लक्षण होता है पूंछ डुलाने का होता है। बकरी हीट में आएगी पूंछ जरूर डुलाएगी, आप मिमियाए या ना मिमियाए, कई बकरियां मिमियाती हैं, शोर मचाती हैं, कई नहीं शोर मचाती हैं। तो ये चीज़ हो गया, तो आपको उस डिस्चार्ज को लेकर बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि ये डिस्चार्ज क्यों आया है। डिस्चार्ज क्रॉस होने के दूसरे या तीसरे दिन डिस्चार्ज इस तरह का आता है। तो ये छोटी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं बोलते हैं, लेकिन लोग इसको प्रॉब्लम समझ लेते हैं। या जो बकरी पाल नहीं पाल रहे हैं काफ़ी दिन से या नए हैं इस काम में, वो इसको एक प्रॉब्लम समझ लेते हैं और उसमें परेशान होने लगते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कहीं बकरी दोबारा हीट में तो नहीं आई हुई है। तो मैंने आपको बिल्कुल कंफर्म बता दिया, जिस दिन बकरी हीट पे आती है उस दिन पतला डिस्चार्ज रहता है, दूसरे तीसरे दिन गाढ़ा डिस्चार्ज करती है। यदि गाढ़ा डिस्चार्ज काफ़ी म्यूकस की तरह गाढ़ा आ रहा है तो आपकी बकरी जो है हंड्रेड परसेंट नहीं तो नाइन्टी परसेंट जो है रह जाएगी, गाभिन रह जाएगी। तो यही छोटी सी जानकारी थी आप लोगों को देनी थी। और ये छोटी छोटी सी जानकारी बकरियों से रिलेटेड जो भी आपके पास समस्याएं आ रही हैं, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं, ग्रुप भी चल रहा है उसमें भी मैसेज कर सकते हैं। और काफ़ी इस तरह के ग्रुप चल रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं ग्रुपों से जुड़ सकते हैं और जुड़ के वहाँ से जानकारी लेते रहिएगा। दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, किसी छोटे से ही टॉपिक पे लेके मिलते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day, thank you.